Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर 19 का लेक्चर नंबर 7 और 7 में आज हम डिस्कस करेंगे Environmental Importance of Biodiversity. हम Biodiversity का इंपॉर्टेंस देख रहे हैं, तो अब इन्वायरमेंट में Biodiversity का क्या इंपॉर्टेंस है, हमारे जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं ये इन्वायरमेंट में कैसे हेल्प करते हैं, इन इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका क्या महत्व है, वो चीज़ हम देखने वाले हैं इस टॉपिक में। तो टॉपिक अपना चल ही रहा है Importance of Biodiversity, जिसमें हमने इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देखा था, फिर हमने इसका Medicinal Importance देखा, और आज हम देखेंगे इन्वायरमेंटल वैल्यू किसकी, अपने Biodiversity की। तो Biodiversity में मैंने आपको बताया था कि प्लांट्स भी आते हैं और एनिमल्स भी आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंस है protection of food chain. Food chain आप जानते ही हो, फूड चेन में जैसे यहाँ पे मतलब ये प्लांट है, प्लांट को ये चूहा खा रहा है, चूहे को ये सांप खा रहा है, सांप को ये बाज खा रहा है, मतलब ये एक चेन बन गई, फूड चेन बन गई। मतलब यहाँ पे हर एक ऑर्गेनिज्म दूसरे चीज़ पर डिपेंड है, ये इन पर डिपेंड है, ये इन पर डिपेंड है और ये इन पर डिपेंड है। और यहाँ पर नीचे देखोगे तो यहाँ पे ये प्लांट को ये ग्रास हॉपर खा रहा है, इसको रेट भी खा सकता है, फ्रॉग भी खा सकता है, फ्रॉग को कई सारी चीज़ें खा सकती हैं, और फिर रेट को सांप भी खा सकता है, सांप को ईगल खा सकता है, और सांप इसको रेट को ये वॉल्फ भी खा सकता है, कई सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, ठीक है। और ये सांप जो है रेट खाने के अलावा इसको भी खा सकता है, बहुत सारी चीज़ें। तो यहाँ पर तो आप देखोगे एक एक चीज़ दिखा रखी है, और यहाँ पे एक ही चीज़ के कई सारे ऑप्शन हैं। मतलब अगर मान लो सांप को कुछ खाना है तो सांप चूहा भी खा सकता है, सांप फ्रॉग भी खा सकता है, ठीक है। यहाँ पर एक ही ऑप्शन है। तो मतलब समझो ये पूरा जो सिस्टम है इसी को हम बोलते हैं फूड वेब, जिसमें एक स्पेसीज दूसरी स्पेसीज पर क्या है, डिपेंड है। अब दिक्कत ये कि अगर मान लो यहाँ पर जैसे सांप को अगर खाने के लिए सिर्फ चूहे ही चूहे अवेलेबल हों और इनकेस फ्यूचर में चूहे खत्म हो जाए तो सांप क्या खाएगा, तो सांप तो खत्म हो जाएगा, एक स्पेसीज खत्म मतलब दूसरी स्पेसीज खत्म। अब Biodiversity का फ़ायदा ये कि सांप को खाने के लिए यहाँ पे कई सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, चूहा खाए तो चूहा खाए, फ्रॉग खाए तो फ्रॉग खाए, मतलब एक स्पेसीज खत्म हो गई तो दूसरी का खत्म होने की संभावना भी कम है। तो अगर जितनी ज़्यादा Biodiversity होगी किसी जगह पर उतने ही ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल होंगे खाने पीने के लिए, मतलब उतने ही ज़्यादा ऑप्शंस रहेंगे स्पेसीज को खाने के लिए। उससे फ़ायदा ये है कि अगर एक स्पेसीज ख़त्म हो रही है तो बाकी सारी ख़त्म नहीं होंगी। अगर Biodiversity कम है और चॉइस कम है तो उसमें ज़्यादा दिक्कत रहती है, क्योंकि उसमें ऑप्शंस नहीं रहते हमारे पास, ठीक है। तो Biodiversity अच्छी ज़्यादा है तो हमारी जो फूड चेन है ये प्रोटेक्ट रहती है, फूड चेन प्रोटेक्ट रहेगी तो अपना बैलेंस रहेगा, इकोलॉजिकल बैलेंस रहेगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। We know that in the food chain, in a food chain one organism consume another. हमें पता है कि फूड चेन जो है इसमें एक ऑर्गेनिज्म को दूसरा ऑर्गेनिज्म क्या कर लेता है, कंज्यूम कर लेता है, मतलब खा जाता है। One species depend on another, मतलब एक स्पीसीज दूसरे पर क्या रहती है, डिपेंड रहती है। देयरफॉर द एक्सटिंक्शन, एक्सटिंक्शन का मतलब किसी चीज़ का विलुप्त हो जाना। Extinction of any one species may result in danger of termination of the food chain. अगर एक स्पीसीज खत्म हो जाए तो पूरी की पूरी फूड चेन क्या हो सकती है, खत्म हो सकती है। इसका उपाय यह है कि ये rich biodiversity ensure multiple food chains operating in a ecosystem. अगर Biodiversity ज़्यादा है, रिच है, तो एक ही इकोसिस्टम में कई सारी फूड चेन काम करती हैं। अगर एक स्पीसीज ख़त्म भी हो जाए तो उसका कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ता है। On extinction of any species in a food chain, another species operating in food web can conserve the food chain by compensating the deficiency deficiency. अगर फूड चेन कैसी है, रिच है, तो एक स्पीसीज मान लो ख़त्म हो जाए तो दूसरी स्पीसीज उसकी कमी फुलफिल कर देती है। दूसरी स्पीसीज उसकी कमी क्या कर देगी, फुलफिल कर देगी। उसकी जो डेफिशिएंसी हुई है, कमी हुई है, उसको फुलफिल करने का काम दूसरी स्पीसीज कर, कर, करती है और फूड चेन को क्या करके रखती है, प्रोटेक्ट। तो कुल मिला के यहाँ पे ये है इसका अल्टीमेट मतलब कि अगर Biodiversity ज़्यादा है तो फूड फूड वेब जो है वो हमारी रिच रहेगी। एक स्पीसीज को खाने के लिए कई सारे ऑप्शंस रहेंगे। एक स्पीसीज ख़त्म भी हो जाए तो उस पूरी की पूरी पूरी फूड चेन को कोई खतरा नहीं रहता, ठीक है, अगर Biodiversity रिच है। और Biodiversity रिच नहीं है तो फूड वेब का या फूड चेन का ख़त्म होने का संभावना रहता है, जिससे पूरा का पूरा हमारा इकोलॉजिकल जो सिस्टम है वो डिसबैलेंस हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। अब ये ज़्यादा चीज़ हमें नहीं पढ़नी। जो प्लांट्स होते हैं वो कंज्यूमर्स में आते हैं, प्लांट्स को जो खाते हैं उनको प्राइमरी कंज्यूमर बोलते हैं, फिर इनको प्राइमरी को जो खा रहे हैं उनको सेकेंडरी, सेकेंडरी को जो खा रहे हैं उनको टर्सरी बोलते हैं, और जो मरे हुए जीव होते हैं उनको डिकम्पोज करने का काम या मरे या जब प्लांट और एनिमल्स के जो रिमेन्स होते हैं उनको डीके डिकम्पोज करने का काम करते हैं डिकम्पोजर्स। तो इतना सारा नहीं दे रखा आपको, तो बस यही पढ़ना है। ये तो मैंने पिक्स आपको दिखा दिए ताकि एक पता चल जाए। दूसरा इंपॉर्टेंस है एनवायरमेंटल वैल्यू, दूसरा क्या है, रेगुलेशन ऑफ न्यूट्रिएंट साइकिल, ठीक है। अब देखो ये जो Biodiversity है ना, इसका एक और फायदा है, ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनको, इसकी साइकिल को मेंटेन करने में हेल्प करती है हमारी Biodiversity. कैसे देखो, biodiversity is helpful in maintaining the nutrient cycle. The micro organism of the soil, ध्यान देना जो मिट्टी है, मिट्टी में छोटे छोटे जीव पाए जाते हैं जिनको हम बोलते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म। और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, ये इनको हम बोलते हैं डीकम्पोजर्स। ये अगर मान लो प्लांट से कुछ चीज़ें गिर जाती हैं नीचे, फल फ्रूट्स गिर जाते हैं, पत्ते वत्ते गिर जाते हैं या कुछ भी चीज़ गिर, गिर जाती हैं, तो इनको ये डीकम्पोज कर देंगे और इनमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनको वापस आ, मतलब प्लांट में भेज देते हैं। जैसे मान लो कुछ चीज़ें नीचे गिरी, नीचे इनको डीकम्पोज कर दिया, नीचे नीचे डीकम्पोज करने के बाद यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे न्यूट्रिएंट्स और उनको प्लांट दोबारा से क्या कर सकता है, यूज भी कर सकता है, ठीक है।
तो the micro organism of the soil break down the dead parts of the plants and animals resulting in the replenishment of nutrients back to the plant. This is how cycle is continuous. तो देखो क्या कहा जा रहा है कि सॉइल के अंदर, जैसे मान लो ये प्लांट है तो ये सॉइल है, तो सॉइल के अंदर छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं। ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, प्लांट से गिरने वाले जो चीज़ें होती हैं, डेड पार्ट्स होते हैं या मरे हुए जीव होते हैं, उनको खा जाते हैं, उनको डीकम्पोज कर देते हैं और उनको न्यूट्रिएंट्स में कन्वर्ट कर देंगे और इन्हीं न्यूट्रिएंट्स को पेड़ वापस यूज कर लेता है। तो इस प्रकार रेगुलेशन करते हैं, किसका, न्यूट्रिएंट साइकिल को रेगुलेट करते हैं। अगर सोचो ये छोटी मोटी चीज़ें डीकम्पोजर्स नहीं होते तो मरे हुए प्लांट्स हैं, मरे हुए ऑर्गेनिज्म हैं, उनको डिकम्पोजिशन नहीं होता। अगर जैसे आज की डेट में आपने देखा होगा कि जो मरे हुए जीव हैं उनको शहर से बाहर छोड़ के आ जाते हैं, तो जो छोटे छोटे जानवर उसको खा जाते हैं और डिकम्पोज कर देते हैं, ठीक है। अगर ये नहीं होते तो कितनी दिक्कत होती, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें। तो इनको हम इन्वायरमेंट का या मतलब इन्वायरमेंट को क्लीन इन्वायरमेंट को क्लीन करने वाले हैं, ये ने, नेचुरली इन्वायरमेंट की सफाई करते हैं, सफाई करता है ये इन्वायरमेंट के, बिना किसी मतलब पैसे के सफाई का काम कर रहे हैं। कौन काम कर रहे हैं, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है, बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। अगला है डिस्पोजल ऑफ एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट्स। तो Biodiversity का एक और इंपॉर्टेंस क्या है एनवायरमेंटल वैल्यू में, कि इन्वायरमेंटल पॉल्यूटेंट को डिस्पोज कर देते हैं, इनको ख़त्म कर देते हैं। पॉल्यूटेंट का मतलब जो प्रदूषण फैलाते हैं उनको हम बोलते हैं पॉल्यूटेंट। तो इसको पढ़ते हैं, क्या दे रखा है देखो, Biodiversity also play an important role in disposal of environmental pollutants. Some plants have property of degrading and absorb, absorption of pollutants. कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं, पॉल्यूशन करने वाले जो सबस्टांस होते हैं उनको डिग्रेड कर देते हैं, उनका मतलब प्रभाव जो है उसको कम कर देते हैं और साथ ही साथ में उनको एब्जॉर्ब भी कर लेते हैं और एनवायरनमेंट में से पॉल्यूशन को ख़त्म कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है कैथेरेंथस, कैथेरेंथस रोसियस, यहाँ पर एक प्लांट है जिसका नाम है कैथेरेंथस रोसियस। इसमें क्षमता है, क्या क्षमता है, has the ability to de disintegrate the deadly explosive chemicals like trinitrotoluene. तो ध्यान रखना, एक यहाँ पे केमिकल का केमिकल दे रखा है जिसका नाम दे रखा है ट्राईनाइट्रोटोल्यून। तो ट्राईनाइट्रोटोल्यून को क्या कर सकता है, डिसइंटीग्रेट कर सकता है। डिसइंटीग्रेट करने वाले प्लांट का नाम क्या है, कैथेरेंथस रोइसस। तो ध्यान रखना, ये पूछा भी जा सकता है कैथेरेंथस रोइसस कौन से केमिकल को डिसइंटीग्रेट कर सकता है, यह है ट्राईनाइट्रोटोल्यून। एक और दे रखा है micro organism like Pseudomonas putida, Pseudomonas putida, Arthrobacter viscus, Arthrobacter viscosus और Citrobacter SPP have the ability to remove heavy metals from the industrial effluents. अब देखो, इंडस्ट्री से जो कचरा जाता है, इंडस्ट्री से जो गंदा पानी जाता है केमिकल वाला, उसको हम बोलते हैं इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स। अगर इसको डायरेक्ट नदियों में छोड़ दिया जाए तो ये नदियों को क्या कर सकता है, पॉल्यूटेंट कर सकता है। तो यहाँ पे जो ये जो दिखा रखी हैं, ये जो ऑर्गेनिज्म दिखा रखे हैं, कौन कौन से micro organism, Pseudomonas putida, आर्थ्रोबैक्टर विस्कस और साइट्रोबैक्टर एसपीपी, ये क्या कर सकते हैं, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स में हैवी मेटल्स को रिमूव कर सकते हैं। कितनी बड़ी कैपेसिटी है इनके पास। इसी प्रकार एक फंजी है, फंग, फंजाई है जिसका नाम है राइजो, राइजोपस ओराइजा, राइजोपस ओराइजा। इसमें एबिलिटी है यूरेनियम और थोरियम को रिमूव कर सकता है। किसको रिमूव कर सकता है? यूरेनियम और थोरियम। और यूरेनियम थोरियम क्या है? ये आपके न्यूक्लियर मटेरियल हैं जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स वहाँ पर यूज होते हैं। एक है पेनिसिलियम क्राइसोजीनियम, ठीक है, ये साइंटिफिक नेम है इनके, पेनिसिलियम क्राइसोजीनियम। इसमें एबिलिटी है, ये क्या कर सकता है, हार्मफुल सबस्टांस को एलिमिनेट कर सकता है, रिमूव कर सकता है। जैसे रेडियम जैसे हार्मफुल सबस्टांस को रिमूव करने के लिए पेनिसिलियम क्राइसोजीनियम इसको यूज किया जाता है। तो यहाँ पे ये कई सारे प्लांट्स के बारे में बता रखा है और कई सारे एनिमल्स के आ, या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में बता रखा है जो इंडस्ट्रियल पॉल्यूटेंट्स को या मतलब इन्वायरमेंट को पॉल्यूट करने वाले पॉल्यूटेंट्स को क्या कर सकते हैं, डिग्रेड कर सकते हैं, उनको कम कर सकते हैं, उनका प्रभाव कम कर सकते हैं और इन्वायरमेंट को हमारे को क्लीन रखने में हेल्प करते हैं। तो ये तीसरा इम्पोर्टेंस हो गया किसका, Biodiversity का, ठीक है। तो ये नोट्स हैं, तो मेनली ध्यान रखना है एनवायरमेंटल वैल्यू में एक तो फूड चेन को कंजर्व करते हैं, न्यूट्रिएंट साइकिल को रेगुलेट करते हैं और तीसरा एनवायरनमेंट को क्लीन करने में हेल्प करते हैं। कौन हेल्प करता है? हमारी Biodiversity, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ये सारी चीज़ें मैं आपको बता ही चुका हूँ और वहाँ पर डिटेल में बता चुका हूँ, तो इनको आप नोट डाउन कर लेना, नहीं तो नोट्स आपको मिल जाएंगे, नोट्स अवेलेबल हैं, वहाँ से आप चीज़ों को देख लेना। और बाद में मैं एक काम करूँगा, अगर इनमें से छोटे-छोटे एक एक नंबर के क्वेश्चन बनेंगे तो वो एक एक नंबर के क्वेश्चन बना के आपको विद क्वेश्चन आंसर आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। टेलीग्राम पर ऐप में भी अपलोड कर दी जाएंगे सारी चीज़ें, ठीक है। हमारी ऐप आ चुकी है, Lucky Education app, playstore से डाउनलोड करें और यहाँ पर बहुत सारे smart courses हैं क्लास टेंथ के लिए, उनको आप अवेल करें और अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए खुश रहो, मुस्कुराते रहो। जय हिंद, जय भारत।